हेलो एवरीवन, आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे यूनिट डिजिट। ये part of the number system है, ठीक है। चलिए आज सीखते हैं यूनिट डिजिट का क्वेश्चन कैसे हम लोग सॉल्व करें, ठीक है। देखिए, साइक्लिसिटी ऑफ ए नंबर है, पहले क्या समझते हैं, इस कॉन्सेप्ट को अप्लाई करना है किसमें, यूनिट डिजिट में, ठीक है। तो इसको मैं लिख देता हूँ, साइक्लिसिटी एक्चुअली है क्या। Cyclicity means after what interval the unit place gets repeated, the unit place gets repeated. Okay, कहाँ से आया है, कैसे आया है, मैं पूरा डिटेल्स में आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। देखिए क्या है चीज, and it is used to determine, and it is used to determine the unit place, the unit place of the number, ठीक है, unit place of the number, ठीक है। एंड ये आपको हेल्प करता है unit place निकालने के लिए बड़े बड़े नंबर में, ठीक है। ओके, देखो एक्चुअली है क्या, मान लो 1 का पावर 1, ये 1 टू the power 2 कितना 1, 1 क्यूब कितना हुआ 1, यानी 1 का आप कुछ भी पावर करो, ठीक है, तो क्या आएगा, 1 आएगा। बट 2 के लिए लिखेंगे तो ये 2 का स्क्वायर, 2 टू the power 1 पहले कितना 2, 2 का स्क्वायर कितना 4, 2 का cube similarly 8, 2 to the 4 ठीक है 16, 2 to the 5 32, 2 to the power 6 64, 2 to the power 7, 2 to the power 7 128, 2 to the power 8 256, ठीक है। देखिए कितना इंटरवल के बाद रिपीट हुआ unit place, देखो 2 4 8 6, 2 4 8 6, यानी चार चार इंटरवल के बाद क्या हो रहा है, नंबर रिपीट हो रहा है। देखिए 1 2 3 4, ओके, चार चार ठो जगह छोड़ छोड़ के क्या हो रहा है, नंबर रिपीट हो रहा है। तो साइक्लिसिटी ऑफ 2 कितना हो जाएगा, 2, ठीक है। सिमिलरली 3 का साइक्लिसिटी निकालेंगे तो 3 टू the power 1 3, 3 का स्क्वायर कितना 9, फिर 3 का क्यूब कितना हुआ 27, 3 to the power 4 81, 3 to the power 5 243, 3 to the power 6 729 and 3 to the power 7 something that is end with, ठीक है, 7। 3 to the power 8 देखो 7 लास्ट में कितना रहेगा 3, यानी समथिंग एंड विथ 1। यानी आपको समझ में आ गया। देखिए 3 का ये 3971, फिर देखो 3971, यानी मैं बोल सकता हूँ 3 का साइक्लिसिटी कितना 4, ठीक है। सिमिलरली 4 टू the power 1 लेते हैं, ये 4, 4 का स्क्वायर कितना 64, 4 का क्यूब 64, 4 का क्यूब कितना 216, ठीक है। एंड यहाँ पर ये चीज थोड़ा गलत हुआ है, देखिए 4 का स्क्वायर कितना 16, 4 का क्यूब कितना हुआ 64, 4 टू the power 4 कितना हुआ 256। यानी आपको यहाँ पर समझ जाना चाहिए कि 4 का साइक्लिसिटी कितना 2, क्यों ना 4 2 आफ्टर 2 इंटरवल के बाद unit place क्या हो रहा है रिपीट हो रहा है। मीन्स यहाँ पर 4 है, इधर भी कितना है 4, इधर 6 है, इधर कितना है 6, ये 3971, ये भी 3971, यानी आपको पता चल गया कि 4 का साइक्लिसिटी कितना है आपका, 4 का cyclicity 2। Similarly 5 to the power 1, 5 to the power 2 कितना 25, 5 क्यू 125। तो सिमिलरली आप किसी भी नंबर का साइक्लिसिटी निकाल सकते हो, ठीक है। 6, 6 टू the power 2 36, तो 6 क्यू कितना 216। यानी हर एक एक इंटरवल के बाद, हर एक इंटरवल के बाद आपका unit place क्या हो रहा है रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो साइक्लिसिटी ऑफ 6 कितना ना 1। सिमिलरली आप जब आप निकालने के लिए जाओगे आप देखोगे, कंक्लूजन करके मैं लिख देता हूँ चीज़ को, कंक्लूजन करके लिख देता हूँ, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, you have to remember, ठीक है। Cyclicity of 2, 3, 7, 8 is 4, ठीक है, इज कितना 4, you have to remember this one, ठीक है। And cyclicity of 4, 9 is कितना 2, okay. Similarly cyclicity of remaining number means कितना कितना बच गया, cyclicity of 1 0, 1, 5, 6 is कितना 1, ठीक है। अच्छा देखो ये चीज़ यहाँ पर आपको क्लियरली समझ में आ गया। 2 3 7 8 का क्यों साइक्लिसिटी कितना होगा 4, देखिए 4 इंटरवल के बाद रिपीट हो रहा है तो कितना होगा साइक्लिसिटी 4। तो ये चीज़ आपको हेल्प करेगा Unit place मतलब यूनिट डिजिट निकालने के लिए, ठीक है। चलिए अब देखो कुछ नोट्स करके लिखो। Which number are divisible by 4 if last two digit of any number is divisible by 4, then those numbers are divisible by 4, ठीक है, divisible by 4। Okay, चलिए देखते हैं इसके ऊपर जो भी क्वेश्चन आता है, किस तरह का क्वेश्चन आता है, सॉल्व करेंगे, ठीक है। देखो अब वो क्वेश्चन में पूछा है the digit in unit place of the product 2153 to the power 167, इनका unit place क्या होगा। देखो मैं पहले डिटेल्स में बता रहा हूं आप क्या करोगे, ठीक है, उसके बाद मैं शॉर्टकट में करूंगा, ठीक है। पहले देखो, पहले क्या करेंगे, जितना भी नंबर होगा उसका साइक्लिसिटी के हिसाब से लिखेंगे। सुनिए, ये 2153 टू the power 167 है, इधर जितना भी नंबर होगा उसके साथ आपका कुछ लेना देना नहीं है, समझ में आया। पहले इसके पहले कोई भी नंबर होगा, मीन्स unit place से पहले कोई भी नंबर होगा उसके साथ लेना देना आपका कुछ भी नहीं है। आप क्या करोगे, जस्ट इस नंबर को लिखोगे 3 टू the power 167। इस नंबर का जितना भी unit place में आएगा वही आपका इस टोटल क्वेश्चन का आंसर होगा, समझ में आया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ऑनवर्ड्स मैं एक एक स्टेप स्किप करता रहूंगा ताकि आप जल्दी से कर पाओ, ठीक है। अच्छा अब देखो मैं यहाँ पर समझाया हूँ 3 का साइक्लिसिटी कितना 4, 3 का साइक्लिसिटी कितना 4, तो जितना भी साइक्लिसिटी होगा उसको उसके हिसाब से लिखना पड़ेगा। मैं यहाँ पर 3 टू the power 4 लिखा, क्यों लिखा, इसीलिए लिखा कि ये 3 का साइक्लिसिटी कितना 4, क्लियर। अब देखो मैं साइड में 167 डिवाइड करूंगा 4 में, तो ये कितना होगा 4, ये 16, ये 7, ठीक है, ये 4 1 4, यानी रिमाइंडर कितना 3, ठीक है। अच्छा आपको पता है कि this one is equal to this one into this one plus this one होता है, यस और नो, इतना क्लियर? क्योंकि 167 को आप 4 इंटू 41 प्लस 3 लिख सकते हो। ये मैं 4 क्यों लिखा, ये 4 इसीलिए लिखा कि cyclicity of 3 is cyclicity of 3 is 4। समझ में आया? धीरे धीरे समझो लेकिन पूरा समझो, ठीक है। अब देखो इस चीज को मैं 41 लिख सकता हूँ into 3 to the power q, clear. अब देखो ये जो साइक्लिसिटी ऑफ 4 है इसके जगह में can I right 1, क्यों लिख सकता हूँ 1? क्योंकि 1 इसीलिए लिख सकता हूँ क्योंकि 3 का 3 to the 4 का मतलब क्या होता है, 3 का स्क्वायर इंटू 3 का स्क्वायर, यानी 9 इंटू 9 कितना 81, 9 इंटू 9 कितना 81, एंड 1 टू the power कुछ भी करोगे तो हमेशा कितना आएगा 1। अब बच गया कितना, जस्ट 3 का क्यू, ठीक है। 3 का क्यू मीन्स 3 क्यू कितना होता है 27, तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा कितना 7। इस क्वेश्चन का unit place कितना होगा 7, ठीक है। अब देखो इस क्वेश्चन को मैं इतना डिटेल्स में समझाया हूं, बट इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे करेंगे देखिए। इस क्वेश्चन को आप ये जो 3 टू the power 4 है ना, आपको डिवाइड करना जरूरत नहीं है। यहाँ पर जो 41 लिख रहे हो वो जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, समझ में आया। ये आपका एक्चुअली बुक में देखोगे तो ये n लिखा गया होगा, आपको जरूरत बिल्कुल नहीं है। आप क्या करोगे 3 क्यू, ठीक है, यानी आप खाली जस्ट देखना है 3 टू the power 4 ये वाला टर्म कितना आ रहा है एंड उसके साथ 3 क्यू, ठीक है। यहाँ पर जो भी नंबर होगा उसको लिखो या फिर ना लिखो, कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। एंड 3 टू the power 4 के जगह में मैं कितना लिख सकता हूँ, ये 3 टू the power 4 के जगह में फिर से समझा रहा हूँ, इसके जगह में 1 लिखूंगा। एंड 3 क्यू का वैल्यू कितना होता है 27, यानी unit place कितना आएगा 7। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा 7, ठीक है। आंसर होगा क्या 7, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। जितना क्वेश्चन करोगे उतना पॉलिश होगा तो आपका परफॉर्मेंस भी उतना अच्छा रहेगा, ठीक है। चलिए देखिए अब इस क्वेश्चन को, ये जो नंबर है इसको मैं अब देखो एक एक स्टेप स्किप कर रहा हूँ, ठीक है। 7 टू the power 754 लिख सकता हूँ, I hope clear, इतना क्लियर। अब देखो 7 टू the power 4 लिखा, क्यों 7 टू the power 4 लिखा? 7 टू the power 4 इसीलिए लिखा कि 7 का साइक्लिसिटी कितना 4, ये 4 इसीलिए लिखा कि साइक्लिसिटी ऑफ 7 is कितना होता है 4, तो इसीलिए यहाँ पर साइक्लिसिटी ऑफ 7 का लिखा कितना 4। अब देखो अब जो 754 है which number are divisible by, ये देखो 4 हुआ, यहाँ पर n लिखते मीन्स वो वैल्यू लिखते, तो यहाँ पर कोई जरूरत नहीं है, आपको लिखना जरूरत नहीं है, खाली आपको ध्यान रखना है इसको साइक्लिसिटी के हिसाब से लिख दोगे और देखोगे जितना साइक्लिसिटी होगा उतना में डिवाइड करोगे। अब देखो ये जो 754 डिवाइड करोगे किस में डिवाइड करोगे, 4 में। 4 डिवाइड करने का रूल क्या है, लास्ट टू डिजिट, यानी देखो लास्ट टू डिजिट में आपका कितना रह जाएगा, 7 का स्क्वायर, 7 का स्क्वायर। I hope clear, इतना समझ में आया। 7 का स्क्वायर, क्यों 7 का स्क्वायर, क्योंकि 7 टू the power 54 वो तो होगा तो, लेकिन 4 1 4, 4 3 12, समझ में आया। 12 होने के बाद आपका एक्स्ट्रा कितना बच रहा है, 2। यहाँ पर खाली जस्ट आप रिमाइंडर वाला पार्ट लिखना, हमेशा क्या लिखोगे, रिमाइंडर पार्ट लिखोगे, ठीक है। तो देखो इसके जगह में 7 टू the power 4 के जगह में can I right 1, 1 लिख सकता हूँ। क्यों लिख सकता हूँ 7 टू the power 4 के जगह में 1, क्योंकि आपको पूरा वैल्यू निकालना नहीं है। 7 टू the power 4 means कितना, 7 स्क्वायर इंटू 7 स्क्वायर, ठीक है। खाली तो आपको unit place जरूरत है। ये 49 इंटू 49, ठीक है, ये 9 9 कितना 81, यानी 1, ठीक है। तो 1 इंटू 7 स्क्वायर कितना 49, यानी 9। तो इस क्वेश्चन का unit place कितना हो जाएगा, 9। इस क्वेश्चन का unit place कितना होगा, 9, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, धीरे धीरे इस तरह का अप्रोच रखोगे तो ये क्वेश्चन ओरली हो जाएगा, ठीक है। अब देखो मैं इस क्वेश्चन को 3 to the power 329 to the power कितना है, 79 8 है, तो ये 9 टू the power 78 हो गया, 9 टू the power कितना हो गया 78। अब ये 9 टू the power 78 हो गया, आराम से समझ में आया। अब देखो 9 का साइक्लिसिटी कितना होता है, 2, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ लिखना जरूरत नहीं है, 2 है ना, तो आप 78 को 2 में डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर ऑब्वियसली 0 आएगा, रिमाइंडर ऑब्वियसली कितना आएगा, 0। अब यहाँ पर जो भी नंबर होगा उसको लिखना बिल्कुल जरूरत नहीं है। I hope समझ में आ रहा है, ठीक है। एंड यहाँ पर मैं 2 किस लिए लिखा हूँ, 2 इसीलिए लिखा हूँ कि 9 का साइक्लिसिटी कितना, 9 का साइक्लिसिटी कितना 2, ठीक है। ये चीज देखो मैं प्रीवियसली समझाया हूँ, ये चीज अभी देखो यहाँ पर लिखा हूँ ना साइक्लिसिटी ऑफ 4, 9 is 2, इसीलिए यहाँ पर उसको साइक्लिसिटी के हिसाब से मैं लिखा हूँ। I hope clear समझ में आया होगा, ठीक है। अब देखो इसके जगह में मैं आराम से 9 का स्क्वायर कितना होता है 81, यानी 1, ये 1 and 9 to the power 0 का वैल्यू भी कितना होता है 1, यानी 1 इंटू 1 unit place कितना आएगा 1। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा कितना 1, ऑप्शन नंबर 1। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, Question number 4, the unit digit in the product 122 to the power 173। तो मैं इस क्वेश्चन को कैसे लिखूंगा, 2 टू the power 173, ठीक है। अब मैं 2 टू the power 4 लिखा, क्यों 2 टू the power 4 लिखा, इसीलिए 2 टू the power 4 लिखा कि 2 का साइक्लिसिटी कितना 4। अब आपको ये जो नंबर है ना 173, उसको आप किस में डिवाइड करोगे 1 में। यहाँ पर जो भी होगा उसको लिखना जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। 2 टू the power देखो 4 में डिवाइड करोगे तो 4 1 4, 4 8 32, यानी रिमाइंडर कितना 1।
समझ में आया? अब देखो इसके जगह में मैं कितना लिखूंगा, 6। क्यों 6 लिखूंगा? क्योंकि 6 to the power anything is always 6, no problem. समझ में आया? यानी यहाँ पर कितना हो जाएगा आपका, देखिए 2 to the power 4, यानी ये 2 का स्क्वायर इंटू 2 का स्क्वायर, अच्छा 2 का स्क्वायर 4, ये 2 का स्क्वायर कितना 4, 4 4 16, ठीक है। तो यहाँ पर कितना होगा 6 इंटू 2, 6 इंटू 2 यानी 12, यानी unit place कितना आएगा 2। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा 2, ठीक है। देखिए ये जो एक्चुअली चीज क्या है कि जो साइक्लिसिटी है 2 3 7 8 का साइक्लिसिटी कितना होता है, 4 होता है, एंड 4, 9 का साइक्लिसिटी होता है 2, and 1 0, 1, 5, 6 is equal to 1। अच्छा, साइक्लिसिटी 1 होने का ये मतलब है कि उसमें जितना भी आप पावर लगाओ उसमें सेम ही नंबर आएगा, ठीक है। यानी आप चाहे जैसे कि नंबर 9 5 7 6 यहाँ पर 9 8 7 6 दे दिया तो आपको कुछ करना नहीं है, इसका भी unit place 6 आएगा। क्यों 6 आएगा? इसका कुछ हो ही नहीं सकता है। क्यों? क्योंकि इसका साइक्लिसिटी कितना है, 1 है। तो जिसका भी साइक्लिसिटी 1 है उस नंबर का पावर आप चाहे जितना भी करो वो हमेशा कितना आएगा, उतना ही नंबर आएगा। चीज को ये इजी चीज है, ये चीज समझ में नहीं आ रहा है तो वीडियो को पॉज करके बार बार देखोगे एंड कोशिश करोगे समझने के लिए तो आराम से समझ में आएगा, ठीक है। इतना भी कोई कॉम्प्लिकेटेड चीज नहीं है, प्लीज। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखो इस क्वेश्चन को करते हैं। अब देखो यहाँ पर आपको कुछ जरूरत ही नहीं है। देखिए ये क्वेश्चन आपका दिया गया है, क्वेश्चन नंबर 5, 6251 प्लस ये था 36528 प्लस 22853। देखो यहाँ ये क्वेश्चन में आप डायरेक्टली इस जगह में 5 लिख सकते हो। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि 0 1 5 6 का साइक्लिसिटी कितना 1, मीन्स जितना नंबर होगा उतना ही आएगा, उसमें कुछ करना नहीं पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर सिमिलरली कितना आ जाएगा 6। अब बाकी जो क्वेश्चन है इसके हिसाब से आंसर डिसाइड होगा, ठीक है। ये कितना है 2 टू the power 853 है, तो मैं इसको सेपरेटली कर देता हूँ। देखिए अब जो यहाँ पर हुआ है 2 टू the power 853, 853। अच्छा बोलो इसको कैसे लिखें, ठीक है। ये देखो 2 टू the power 4 के हिसाब से लिखा। क्यों 2 टू the 4 के हिसाब से लिखा? 2 का साइक्लिसिटी कितना 4। अब देखो ये जो 853 है, लास्ट टू डिजिट देखोगे 53, 4 में डिवाइड करोगे तो 4 में डिवाइड करोगे तो 53, 4 में डिवाइड करोगे तो आपका रिमाइंडर कितना आएगा 1 आएगा। उसी रिमाइंडर को यहाँ पर लिखना है और कुछ करना भी नहीं है, ठीक है। तो 4 करने से ये 13 हो गया, ये 52 हो गया, ये कितना 1, रिमाइंडर को इधर लिखना है और कुछ नहीं। अब देखो इसके जगह में can I right 6, इसीलिए 6 लिख सकता हूं कि 2 का स्क्वायर कितना 4 एंड 4 इंटू 4 16 एंड देखो इसके जगह में आप जब 6 लिखे, 6 इंटू 2 कितना होता है 12। तो इस क्वेश्चन का जो ये इसका वैल्यू unit place कितना आएगा 2 आएगा। कितना आएगा 2 आएगा। तो यहाँ पर मैं उसको इरेज करके अब मैं उसको लिख सकता हूँ कितना 2, ठीक है। ये 6 प्लस 5 11, 11 प्लस 2 कितना 13, 13 मीन्स unit place कितना आ जाएगा 3, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, I hope समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6। देखो इस क्वेश्चन को करते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 में दिया क्या है, इसको देखो डायरेक्टली इतना बड़ा नंबर को लिखने का जरूरत नहीं है, आप डायरेक्टली मैं यहाँ पर खींच रहा हूँ। ये आपका हो गया कितना 2 to the power 170, ये हो गया 3 to the power 172, ये हो गया 4 to the power 174, ठीक है, इसका हो गया 6 to the power 176, ठीक है। अब देखो करते हैं क्वेश्चन को। अब देखो यहाँ पर आपको मैं समझाया हूँ कि 2 3 7 8 का साइक्लिसिटी 4 है एंड आपका 4, 9 का साइक्लिसिटी कितना है 2 एंड बाकी जो नंबर 0 1 5 6 इसका साइक्लिसिटी कितना 1। तो यहाँ पर इसको मैं साइक्लिसिटी हिसाब से लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो लिखते हैं ये 2 to the power 4 हो गया, समझ में आया, इस चीज के लिए लिख रहा हूं, ठीक है। अब देखो which number are divisible by 2, अब जस्ट 2 का स्क्वायर, खाली रिमाइंडर पार्ट लिखना है क्योंकि 4 में 70 को लास्ट 2 डिजिट 70 को जब डिवाइड करोगे 4 1 4, ठीक है, और 30 4 7 28, यानी रिमाइंडर कितना आएगा 2 आएगा, क्लियर। सिमिलरली इनटू 3 को 3 टू the power 4 के हिसाब से लिखना पड़ेगा। क्यों लिखना पड़ेगा 3 टू the power 4 के हिसाब से, क्योंकि साइक्लिसिटी ऑफ 3 is कितना 4। I hope समझ में आया। एंड बाकी कितना रहा 72, देखो कट जाएगा, ठीक है, 4 में कटेगा, यानी 3 टू the power 0। Similarly 4 को 4 टू the power 2 के हिसाब से लिखा। क्यों 4 टू the power 2 के हिसाब से लिखा हूं, क्योंकि 4 का साइक्लिसिटी कितना 2। अब देखो ये जो नंबर है ये 2 में डिवाइड हो जाएगा, यानी ये 4 टू the power 0, ठीक है, इनटू इसके लिए कुछ भी करना नहीं पड़ेगा, इसके लिए हो चुका है ऑलरेडी 6। क्यों, क्योंकि 6 का साइक्लिसिटी है कितना 6, तो 6 टू the power 1 है, तो 6 टू the power 1 means कितना लिखेंगे 6, और कुछ करना नहीं पड़ेगा, तो इसका हो चुका है, ठीक है। अब देखो इनके जगह में मैं वैल्यू लिख रहा हूँ, ये जो 2 टू the power 4 है ना, ये कितना है, इसके जगह में 6 लिख दिया। क्यों 6 लिखा, क्योंकि 2 टू the power 4 का वैल्यू होता है 16, यानी 6, ये 2 का स्क्वायर कितना 4, ठीक है, तो 6 इंटू 4 इसका कितना आया 26, 2 का स्क्वायर 4, 6 इंटू 4 26, 26 मीन्स खाली मुझे unit place चाहिए तो मैं 4 लिखूंगा, ठीक है। एंड इसके जगह में मैं 1 लिखा, क्यों? क्योंकि 3 का 3 to the 4 का वैल्यू कितना होता है, 3 का स्क्वायर इंटू 3 का स्क्वायर, यानी 9 इंटू 9 81, 81 मीन्स खाली 1 रहेगा, ठीक है। एंड 3 टू the power 0 कितना 1। I hope समझ में आया। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर देखो नेक्स्ट पार्ट में देखो 4 का स्क्वायर कितना 16, 16 यानी 6, इधर रखेंगे 6 इंटू 6, यही तो है। देखो 6 के साथ आप कुछ भी मल्टीप्लाई करोगे, यहाँ पर 6 6 36, 6 4 26, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर कितना आ गया, 6 4 26, 4 4 इंटू 6, समझ में आएगा नहीं मैं क्या बोला, 6 इंटू 4 26 यानी 4, 4 इंटू 6 26 यानी 4। तो इस क्वेश्चन का आपका unit place क्या होगा, 4 होगा। Unit place क्या होगा, 4। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या दिया है, क्वेश्चन नंबर 7। अब देखो इस क्वेश्चन को हम लोग करेंगे, इसका तो कुछ करना ही नहीं है, इसका तो unit place क्या हो जाएगा 1, लेकिन इसको करने के लिए क्या करोगे, 7 टू the power 4 हो गया। I hope clear. And बाकी आपके पास कितना है 7, 53 में जब डिवाइड करोगे 4 तो 52 हो गया, साइक्लिसिटी कितना बचा 1, तो इसके जगह में 1 इंटू 1, समझ में आया? इसके जगह में 1 लिख सकता हूँ ना, क्योंकि 49 मीन्स 49, 9 इंटू 9 81, 1 इंटू 1 1, इसमें भी 1 आया, 1 इंटू 1 कितना होगा 1। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा कितना, ऑप्शन नंबर डी। चलिए ये 1, ये 7 टू the power 1, ये 7 है, ये 7 है, 7 टू the power 1 7, तो आपका आंसर आएगा 1 नहीं, आंसर आएगा 7, ठीक है। ये गलत ऑप्शन में टिक मारा गया है, ऑप्शन होगा कितना 7, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8। देखिए ये क्वेश्चन को करते हैं। अब देखो ये question just as simple as this one, 5 to the power 3 3 3 और कुछ नहीं है, इंटू 8 टू the power 645, ठीक है। अब देखो 5 को आप कुछ करना नहीं है क्योंकि 5 का साइक्लिसिटी कितना 1, मतलब वही नंबर रहेगा। इसको मैं 8 टू the power 4 के हिसाब से लिखा हूँ क्योंकि 8 का साइक्लिसिटी कितना 4, एंड एक्स्ट्रा आपके पास कितना बच गया 44, मतलब 4 में कटने से 44 कटेगा, मीन्स एक्स्ट्रा कितना रहा 1, ठीक है। तो देखो इसके जगह में आप क्या लिखोगे, 6 लिखोगे कि नहीं, क्योंकि 8 टू the power 4 है ना, ये 8 का स्क्वायर इंटू 8 का स्क्वायर, तो देखो 64 मीन्स ये 4, 8 का स्क्वायर 64, 4 इंटू 4 यानी 16, 6, तो इसके जगह में 6, तो आपका आंसर कितना आया 5 इंटू 6 इंटू 8। देखो 6 5 30, 30 इंटू 8 240, 240 यानी आपका unit place चाहिए, तो unit place आपका कितना होगा 0, Unit place कितना होगा 0। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा option number D, option number D. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं क्या दिया है। देखो ये क्वेश्चन अब जस्ट ये 4 टू the power कितना है 1793 इंटू, इसके जगह में कुछ करना नहीं पड़ेगा, डायरेक्टली 5 लिख सकते हो, क्योंकि cyclicity of 5 is 5, sorry 1 है तो सेम नंबर आएगा। इधर कितना लिख सकते हो, 1 का साइक्लिसिटी 1 है तो इधर कुछ नहीं, बस 1 लिखना है। अब देखो ये चीज को खाली करेंगे तो हो जाएगा। ये कितना 4 का स्क्वायर, क्यों 4 का स्क्वायर लिखा हूं, क्योंकि साइक्लिसिटी ऑफ 4 is 2, ठीक है, इसलिए 2 लिखा हूं। एंड 2 में डिवाइड करने से आपका रिमाइंडर कितना बचेगा, जितना भी रिमाइंडर बचेगा उधर लिख देते हैं। अब ये कितना 5, ठीक है, ये 4 का स्क्वायर कितना हुआ 16 यानी 6, इसके जगह में can I right 6, 6, ठीक है, 6 इंटू 4 इंटू 5, तो 6 4 24, 5 120, यानी आपको unit place चाहिए, तो unit place कितना हो जाएगा 0, unit place कितना होगा 0, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो चुका है। चलिए क्वेश्चन नंबर 10 करते हैं, देखते हैं क्या दिया है। देखिए अब ये क्वेश्चन इस तरह का दिया है, 7 to the power 95 minus 3 to the power 58, ठीक है, 7 to the power 95 minus 3 to the power 58, ठीक है। अच्छा देखो अब क्या करोगे आप, यहाँ पर मैं 7 टू the power 4 लिखा हूँ, क्यों लिखा हूँ 7 टू the power 4, क्योंकि 7 का साइक्लिसिटी कितना 4, एंड यहाँ पर कितना हो जाएगा 23, और उसको लिखो ना लिखो कोई फर्क नहीं है, ठीक है। एंड ये कितना 7 क्यू, क्लियर। यहाँ पर 23 लिखो या ना लिखो आपका मर्जी, कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। ये 3 टू the power 4, यहाँ पर 14 लिखो या फिर ना लिखो कोई जरूरत नहीं है। यहाँ पर कितना हो गया 3 का स्क्वायर, ठीक है, क्योंकि 14 4 56 2 58, ये 23 4 92 प्लस 3 95, ये चीज को ना ही लिखो तो सबसे बेहतर है, ठीक है। अब देखो मैं इस चीज के जगह में कितना लिख सकता हूँ, 1 लिख सकता हूँ, एंड इस जगह में मैं कितना लिख सकता हूँ 1, क्यों, क्योंकि 7 टू the power 4 का कुछ भी पावर करोगे आप कितना आएगा 1 आएगा, क्यों, क्योंकि सब ये 7 स्क्वायर इंटू 7 स्क्वायर होता है, एंड ये 49 इंटू 49 हो गया, तो 9 9 81, 1 Unit place में 1 है, एंड 1 टू the power आप कुछ भी करोगे तो 1 ही आएगा, समझ में आया। एंड 1 7 cube, 7 cube means 343, 343 means unit place में खाली 3 रहेगा, तो इधर लिखते हैं 3 माइनस 3 का स्क्वायर कितना, 1 इंटू 3 का स्क्वायर यानी 9। समझ में आया? तो 3 माइनस 9 is equal to आपका कितना आया, -6। याद रखो हमेशा जब नेगेटिव आएगा आप आंसर क्या करोगे, आप आंसर करोगे हमेशा 10 माइनस 6 मीन्स उसके साथ आप ऐड करोगे 4। अब ये चीज क्यों कर रहे हो मैं उसको समझा रहा हूं। देखो अब जब आप इसका क्या मतलब है, देखो जब आप 7 to the power 95 लिखे ना, इसका यह मतलब हुआ सम नंबर एंडिंग विथ 3, इसका Unit place में कितना आया था 3, तो सम नंबर एंडिंग विथ 3, ठीक है। अब जब आप माइनस कर रहे हो 3 टू the power 58, तो अब इसका यह मतलब हुआ यहाँ पर बहुत सारा नंबर है, यहाँ पर बहुत सारा नंबर है, यहाँ पर भी बहुत सारा नंबर है, लास्ट में लेकिन 3 है, ठीक है। यहाँ पर भी बहुत सारा नंबर है लेकिन लास्ट में कितना है, 9 है। तो उस केस में आप क्या करोगे, लोन लोगे कि नहीं, 13 माइनस 9 कितना होगा, 4। तो ये चीज कर सकते हो, नहीं तो आप 3 माइनस 9 यानी 13 माइनस 9 कितना हो जाएगा, 4, या फिर आप जो भी यहाँ पर आंसर आया होगा उसमें 10 आप ऐड कर देना। ये चीज गलती मत करना। जैसे कि आप 43 माइनस 9 करोगे तो आप क्या करोगे, यहाँ पर 13 माइनस 4 ही करोगे ना, यहाँ पर 3 लिखोगे। सिमिलरली इसका सेम मतलब है, इधर कुछ भी नंबर है उसके साथ आप 9 माइनस कर रहे हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 11। देखिए इस क्वेश्चन को हम लोग क्या करेंगे, देखो ये जो नंबर है, ये जो नंबर है उसको लिखा जा सकता है 7 to the power 1999 plus 1 to the power 1999 minus ये 7 टू the power 1999। यानी ये जो दो नंबर है, ये नंबर एंड ये नंबर कैंसिल, क्योंकि सेम नंबर है, इसका भी जितना Unit place में आएगा इसका भी उतना ही Unit place में आएगा, एंड ये 1 टू the power 1999 है तो आंसर क्या होगा, 1 to the power anything is always 1। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर क्या होगा, 1 1। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं क्या दिया है। देखो इस क्वेश्चन को करे तो करे कैसे, देखो ये 3 टू the power 6 दिया है, ये 3 to the power 9 to the power 5 दिया है, ये 6 टू the power Q दिया है, ठीक है। देखो सबको मैं प्राइम के हिसाब से लिखता हूं ताकि थोड़ा इजी हो जाए, ठीक है। तो देखो ये 3 टू the power 6, 4 को लिखा जा सकता है 2 का स्क्वायर टू the power 7, 6 को लिखा जा सकता है 2 into 3 to the power Q and 7 को सिमिलरली 7 क्यू एंड 8 स्क्वायर को लिखा जा सकता है इंटू 8 स्क्वायर को लिखा जा सकता है 2 का क्यू का स्क्वायर, समझ में आया। एंड 9 को लिखा जा सकता है 3 का स्क्वायर टू the power 5। अब देखो ये चीज कितना हुआ, 3 टू the power 6, into 2 to the power 14 into 2 to the power 3 into 3 का cube into 7 to the power 7 into 2 का 6, 2 to the power 6 into 3 to the power 10। देखो अब फायदा क्या हुआ, 2 का पावर ये 14 प्लस 3 17, 17 प्लस 6 23, ये हो गया 2 टू the power 23। समझ में आया? 14 3 17, 17 6 23। क्लियर। अब 3 का पावर देखो, 3 का पावर 6 3 9, 9 10 19, यानी 3 टू the power 19। And आपके पास 7 का पावर जस्ट ये 7 टू the power 7, ये 7 टू the power 4 है, ये 7 टू the power 4, ठीक है। यानी इस क्वेश्चन का जो भी आंसर होगा ये टोटल क्वेश्चन का उतना ही आंसर होगा। समझ में आया? देखिए अब मैं इस क्वेश्चन को unit place निकालना चाहता हूं तो क्या करूं, देखो 2 को 2 टू the power 4 के हिसाब से लिखना पड़ेगा एंड आपके पास बच गया कितना, 2 का क्यूब, क्योंकि 4 में डिवाइड करने से ये 20 हो जाएगा, रिमाइंडर कितना देगा 3 इंटू 3 टू the power 4 लिखा हूँ। क्यों 3 टू the power 4 लिखा हूँ? इसीलिए लिखा हूँ कि 3 का साइक्लिसिटी कितना 4 एंड 4 में डिवाइड करने के बाद रिमाइंडर कितना बचेगा 16, यानी रिमाइंडर बचेगा 3, ठीक है। इंटू ये 7 टू the power 4 है तो ये डायरेक्टली आप लिख सकते हो 1, ठीक है, क्योंकि 7 का स्क्वायर, ये 7 टू the 4 है ना, तो 7 का स्क्वायर इंटू 7 का स्क्वायर, ये चीज़ कितने बार कर चुके हैं, 49 इंटू 49, तो unit place कितना आएगा 1, तो इधर लिख देते हैं 1। क्लियर। अब देखो इसके जगह में मैं कितना लिख सकता हूँ, 6। ऑलरेडी ये चीज़ समझा गया है, समझा चुका हूँ। 6 इंटू 8 कितना हुआ 48, ठीक है। 2 क्यू 8 होता है, 8 into 6 48 means 8। Similarly 3 to the power 4 के जगह में can I right 1, क्योंकि 3 का स्क्वायर 9 एंड 3 का स्क्वायर 9, 9 9 81 मीन्स इसके जगह में 1 एंड 3 का क्यू कितना 27 यानी 7 इंटू कितना 1, तो 8 7 56। आपको unit place चाहिए तो कितना हो जाएगा 6। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा 6। आंसर होगा क्या 6, ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या दिया है। चलिए क्वेश्चन नंबर 13 करते हैं, ये 12 खत्म हुआ। देखिए find the unit digit of 11 1 1 1 factorial. समझ में आया? अच्छा, ये फैक्टोरियल का मतलब क्या होता है, 1 1 1 फैक्टोरियल का मतलब क्या होता है, 111, 110, उल्टा कैलकुलेशन होता है, 109 अप टू यहाँ पर 5 3 2 1, क्लियर। अच्छा, अब देखो इस क्वेश्चन कुछ है ही नहीं, बहुत आसान क्वेश्चन है। देखो इधर देखो एक लास्ट में 0 है ना, तो 0 है तो कोई भी नंबर 0 लास्ट में मल्टीप्लाई कर रहे हो तो वो हमेशा कितना देगा, 0 ही देगा। तो इस क्वेश्चन का unit place कितना होगा, 0, ये होगा आपका आंसर। बहुत आसान क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14, ठीक है। अब ये क्वेश्चन दिया है 25 to the power 25 to the power 6251 plus 36 to the power 528 plus 22 to the power 853। देखो आसानी से हो सकता है। देखो ये इसका वैल्यू कितना लिखेंगे इसके जगह में 5, क्योंकि 5 का साइक्लिसिटी कितना 1 होता है, तो जिसका साइक्लिसिटी 1 होता है वही नंबर रहेगा, ठीक है। 6 प्लस 2 का साइक्लिसिटी कितना होता है 4, तो ये 2 to the power 4 के हिसाब से लिखा हूँ। And which number are divisible by 4, last two digit. देखो 4 में डिवाइड करने से ये 4 1 4, 4 3 12, यानी एक्स्ट्रा कितना 1 होगा। रिमाइंडर को हमेशा लिखोगे, ठीक है। अब देखो ये चीज जो भी लिखे हो इसके जगह में आप आराम से 6 लिख सकते हो, क्योंकि 2 का स्क्वायर इंटू 2 का स्क्वायर, 2 to the 4 का मतलब क्या है, 2 का स्क्वायर इंटू 2 का स्क्वायर, एंड 4 इंटू 4 कितना होता है 16, यानी 6। 6 का तो साइक्लिसिटी 6 ही होता है, मीन्स 6 ही सेम नंबर होता है, मीन्स कुछ चेंज नहीं होगा। तो 6 इंटू 2 कितना 12, तो इधर ये 5 हो गया, ये 6 हो गया, 6 इंटू 2 12, 12 यानी unit place में खाली 2 जाएगा, तो 6 2 8 5 13, 13 मीन्स unit place कितना होगा 3, unit place कितना होगा 3। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा कितना 3, ठीक है। समझ में आया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 समझ में आया होगा, क्वेश्चन नंबर 15 करते हैं। देखो अब ये क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है 11 to the power 1 plus 12 to the power 2 plus 13 to the power 3 plus 14 to the power 4 plus 15 to the power 5 and 16 to the power 6, ठीक है। अच्छा देखो अब 1 का तो साइक्लिसिटी 1, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। 5 का तो आपको पता है 5 हो जाएगा, एंड 6 का तो पता है आपका कितना होगा 6। अब खाली जस्ट 2 3 4 के लिए लिखेंगे। तो यहाँ पर जो 2 का दिया है ये इसका क्या मतलब हुआ, इसका ये मतलब हुआ कि ये 2q का वैल्यू है, तो 2q कितना होता है 8, समझ में आया। एंड 3q का वैल्यू कितना होता है 27, 27 यानी इधर कितना लिखेंगे, ये 3Q है ना, अरे भाई सिंगल डिजिट खाली unit place देखोगे, ये कितना 3Q 27 यानी 7। सिमिलरली ये कितना है 4 टू the power 4, ये 4 टू the power 4। देखो 4 का स्क्वायर 16 इंटू 4 का स्क्वायर, ठीक है, तो 16 इंटू 6 इंटू 6 ना, यानी इधर कितना लिखेंगे 6, इतना ही तो है। अब तो सबको क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। देखिए 8 1 9, 9 7 16, 16 6 22, 22 5 27, 27 6 33, 27 6 33। फिर से देखते हैं, ये 1, यहाँ पर ये जो 2 का स्क्वायर है, ये 2 क्यू लिखा हूँ, गलत कर दिया हूँ, ये 2 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 4, यहाँ पर गलत हुआ है, हाँ अब देखो यहाँ पर कितना लिखेंगे 4। अब ठीक है, 4 1 5, 7 5 12, 12 6 18, 18 5 23, 23 6 29, 29 यानी इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा कितना 9। क्लियर, बहुत आसान क्वेश्चन है, देख के घबराना मत, बहुत इजी क्वेश्चन है। कॉन्सेप्ट समझ में आएगा तो सब चीज आपको आसान लगने लगेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16। अब देखो क्वेश्चन नंबर 16 करे तो करे कैसे, ये 1Q 2Q 3Q इसका unit place मांगा है ना, तो जस्ट आपको फॉर्मूला यूज करना है। ये 1Q plus 2Q plus 3Q, ये मैं आपको पढ़ाया था जब Number System में पढ़ाया था, ये चीज़ देख लेना, ठीक है, APGP में आपका फॉर्मूला में होगा ये चीज़। अच्छा देखिए इसका फॉर्मूला के हिसाब से कोई भी नंबर का क्यू का फॉर्मूला क्या होता है, 1Q 2Q plus 3Q up to nQ, इनका फॉर्मूला क्या होता है, n into n plus 1 by 2 का whole cube, whole square sorry. तो यहाँ पर n आपका कितना है 99, ठीक है, इंटू कितना करेंगे 100, क्योंकि n plus 1 हो जाएगा तो डिवाइड बाई कितना 2, अब उसका स्क्वायर, ठीक है। तो देखो 2 काटोगे तो ये 50, ठीक है, तो ये कितना हुआ 99 का स्क्वायर इंटू 50 का स्क्वायर, ठीक है, 50 का स्क्वायर। तो आपको पता है 9801, ये जरूरत नहीं है निकालना, 50 का स्क्वायर कितना 2500, तो लास्ट में आपका कुछ भी नंबर लास्ट में मल्टीप्लाई कर रहे तो 0 ही रहेगा, ठीक है, 1 इंटू 0 0 ही रहेगा, तो आपको तो unit place ही जरूरत है, तो unit place आपका कितना होगा 0। तो ये क्वेश्चन का आपका आंसर होगा कितना 0, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर 17, ठीक है। क्या दिया है क्वेश्चन देखो, find the unit digit of the product of all prime number 1 2 9 9 9। अच्छा आपको इतना नंबर का चेक करना नहीं है, जस्ट आप कॉन्सेप्ट समझो। प्राइम नंबर में आप 2 मिलेगा, 3 मिलेगा, 5, 7, 11, 13, इस तरह का थोड़ी आपको 9 9 9 तक लिखना है, उसमें कौन सा होगा पता भी नहीं है, ठीक है। देखिए इधर आपका एक 5 है और एक क्या है 2 है, तो इन दोनों को जब मल्टीप्लाई करोगे, चाहे इधर कुछ भी नंबर आए, हमेशा क्या आएगा 10। 10 यानी लास्ट में unit place में कितना रहेगा हमेशा 0, ठीक है, क्योंकि 2 एंड 5 दोनों नंबर मल्टीप्लाई होके आंसर हमेशा लास्ट में क्या दे देंगे, 0 दे देंगे। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। आंसर तब क्या होगा 0, आंसर क्या होगा जी 0, ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या दिया है, क्वेश्चन नंबर 18। अब देखो ये question 2 2 2 to the power 8 8 8 plus 8 8 8 to the power 2 2 2। देखो क्वेश्चन बहुत आसान है, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब देखो इसको मैं 2 to the power 4 format में लिखा हूँ, ठीक है। क्यों 2 to the 4 में लिखा, क्योंकि 2 का साइक्लिसिटी, ये number similar as this one हो गया ना, 2 to the power 8 8 8 plus 8 to the power 2 2 2, ठीक है। देखो हाँ, अब देखो इधर करते हैं चीज को, 2 टू the power 4 के हिसाब से लिखा। क्यों 2 टू the 4 के हिसाब से लिखा, क्योंकि 2 का साइक्लिसिटी कितना 4 होता है, ठीक है। इधर ये 4 में डिवाइड हो जाएगा, यानी आपका रिमाइंडर कुछ बचेगा ही नहीं, 2 टू the power 0, चाहे लिखो या ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये 8 टू the power 4 लिखना पड़ेगा, क्यों, क्योंकि 8 का साइक्लिसिटी कितना 4। अब देखो 4 में डिवाइड करोगे तो आपके पास रिमाइंडर बचेगा ना 2, तो 8 to the power 2, 8 to the power 2, जितना रिमाइंडर बचेगा उसको लिख देना, ठीक है। अब देखो उसके जगह में अब वैल्यू लिखना है, ये कितना 6 ना, क्योंकि 2 को 4 बार मल्टीप्लाई करोगे 16 आएगा, 16 means 6, 6 into 2 to the power 0 means 2 to the power 0 means 1, 6 into 1 इनका वैल्यू कितना 1, 6 into 1 1 plus 8 to the power 4 है। देखो 8 टू the power 4 में यानी 8 का स्क्वायर इंटू 8 का स्क्वायर, 8 का स्क्वायर 64, ये भी 64। आपको तो unit place चाहिए, 4 इंटू 4 कितना हो जाएगा 6, तो इसके जगह में आप 6 लिख सकते हो। एंड 8 का स्क्वायर कितना 64 यानी 4, ठीक है। तो ये कितना हुआ 6, 6 4 24, 24 यानी 4, तो 6 4 10, 10 यानी रिमाइंडर कितना 0। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर क्या होगा 0 होगा, ठीक है। आंसर क्या होगा 0। क्वेश्चन नंबर 18 हो चुका है। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 39 दिया क्या है। देखिए अब यहाँ पर ना 2 पावर दिया है, कितना पावर दिया है 2 पावर। तो 2 पावर में भी कॉन्सेप्ट चेंज नहीं होगा, खाली जस्ट आप move from bottom to top solve करोगे, बॉटम टू टॉप, नीचे से लेके ऊपर तक आप जाओगे, ठीक है। देखो अब क्वेश्चन इस तरह का है, 32 to the power 32 to the power 32 था, तो ये क्वेश्चन आपका किस तरह का हुआ 3 Sorry 2 to the power 32। पहले एक एक चीज को करो, देखो 32 टू the power 32 तक करो, ठीक है। यहाँ पर कितना unit place आ रहा है उसको देखो, इसको आप लिख सकते हो ना 2 टू the power 32, तो 2 टू the 32 मतलब कितना हो गया, 2 टू the power 4 हो गया, क्लियर। एंड ये 2 टू the power 0। अच्छा अब बोलो इतना दूर तक, ये जो इतना दूर तक का वैल्यू आप किए हो, इसमें आपका वैल्यू कितना आया है, 6। कितना आया है, 6। क्यों? क्योंकि 2 का स्क्वायर कितना होता है, 2 का स्क्वायर 4, 4 इंटू 4 16, ठीक है। तो इतना दूर तक का वैल्यू 6। अब आप क्या करोगे, अब आप 6 लिख चुके हो, मतलब इतना दूर तक का वैल्यू आपका 6 है। अब पावर कितना लिखे हो, 32, तो 6 का कुछ भी पावर करोगे तो हमेशा कितना आएगा, 6 ही आएगा। कितना ही आएगा, 6 आएगा, क्योंकि 6 का साइक्लिसिटी कितना, 1 है, तो आंसर कितना होगा, 6। आसान क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट, ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, question number 19 clear. Question number 20 करते हैं, देखते हैं क्या दिया है। चलिए क्वेश्चन नंबर 20 देखो, क्वेश्चन नंबर 20 में पूछा है find the last digit of the expression. इस क्वेश्चन का एक्सप्रेशन का लास्ट डिजिट पूछा है, तो आपको कुछ करना ही नहीं है। ये क्या है, 1 square plus 2 square plus 3 square up to n square का वैल्यू लगेगा। तो ये कितना आएगा, n into n plus 1 into 2n plus 1 divide by 6, ठीक है। तो यहाँ पर n के जगह में आप 100 लिखे, 100 प्लस यहाँ पर 100 प्लस 1 इंटू 2 इंटू 100 प्लस 1 डिवाइड बाई कितना, 6। इतना ही तो क्वेश्चन है। तो ये 100, ये 101, क्लियर, ये 201 डिवाइड बाई 6। देखो आसान क्वेश्चन है, काट सकते हो, 2 में काटोगे तो 3, ये 50, आंसर 0 आने वाला है, तब भी मैं पूरा कर रहा हूँ। 3 6 18, 3 7 21। आप देखो यहाँ पर कुछ भी मल्टीप्लाई करोगे लास्ट में तो 0 है ना, तो क्या आ जाएगा, 0, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, 0 0, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कोड 20, क्वेश्चन को नंबर 20 समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या दिया है। हाँ, क्वेश्चन नंबर 21 देखिए, 1 टू the power 1 1, 2 का स्क्वायर 2, 3 का क्यूब, 10 टू the power 10, ठीक है। ये क्वेश्चन है। तो इसको मैं क्या करता हूँ, सिंपली 1 टू the power 1, इसका unit place कितना आएगा 1, 2 का स्क्वायर कितना आएगा 4, ठीक है। फिर 3 का क्यूब कितना आएगा 7, 2 का स्क्वायर 4, ओके हाँ। फिर 4 का क्यूब, 4 का क्यूब कितना आएगा, 4 टू का क्यूब नहीं है, 4 का 4 टू the power 4 है, ठीक है, 4 टू the power 4, 4 to the power 4 यानी ये 6, 5 टू the power कुछ भी करो तो सेम नंबर ही आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 6 टू the power कुछ भी करो तो सेम नंबर आएगा, क्योंकि 5 6 का साइक्लिसिटी कितना सेम नंबर होता है, 1 होता है, ठीक है। 7 का 7 टू the power 7, ठीक है। तो 7 टू the power 7 में मैं इसको लिख सकता हूँ 7 to the power 4 into 7 cube, 7 to the power 4 means 1, 7 cube means 343 यानी 3, 8 to the power 8, 8 to the power 8 में 8 टू the power 4, ठीक है, एंड 8 टू the power 0। तो इसका साइक्लिसिटी कितना आएगा, 8 का स्क्वायर 64, यानी इसके जगह में 6, यानी ये आपका हो गया कितना 6, 8 के लिए हो गया 6, एंड 9 टू the power कितना 9, 9 टू the power 9 यानी 9 का स्क्वायर आपके पास और एक 9 है, तो इनके जगह में लिखेंगे तो 1, ये कितना हो गया 9 का 9, एंड 10 टू the power 10 तो इनका कितना 0, ठीक है। अब देखो सबको ऐड करना है, अब सबको ऐड करना है। 1 का 1, 2 का 4 था, 3 के लिए 7, 4 के लिए 6, 5 का unit place 5, 6 का 6, 7 के लिए आया है 3, 8 के लिए आया है 6, 9 के लिए 9 और 10 के लिए 0। देखो सबको ऐड करो, 4 1 5, 7 5 12, 6 18, 18 5 23, 23 6 29, 29 3 32, 32 6 38, 38 9 41, 31 9 38 9 47, 47, 47 यानी 7। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर कितना होगा 7, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या दिया है। 1 2 3 ये जो एक्सप्रेशन दिया है देखो यहीं पर ही करते हैं। देखो आप 5 में काटोगे तो ये हो जाएगा कितना 20, ठीक है। 10 में काटोगे तो ये हो जाएगा कितना 2 एंड 2, ये 2 कैंसिल, इतना क्लियर। अब देखो इस क्वेश्चन का जितना भी unit place आएगा वही होगा। देखिए 3 इंटू 4 12, 12 मीन्स खाली 2 ही लो क्योंकि unit place 2 है। 2 इंटू 6 12, 12 मीन्स 2, 2 into 7 14, 14 means 4, 14 means 4, 4 into 8 32, 32 means 2, 2 into 9 18, 18 means 8। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा कितना 8, ठीक है। इस तरह का आपको करना है। चलिए देखिए अभी क्वेश्चन नंबर 23 करते हैं, ठीक है। अच्छा, देखने के लिए क्वेश्चन बहुत भयंकर लग रहा है लेकिन है नहीं उतना, ठीक है। चलिए पहले जो भी क्वेश्चन है उसको लिख लेते हैं। ये जो 888 है उसको मैं लिख सकता हूँ 8 to the power 9235 factorial, ठीक है, प्लस 2 इंटू 9235 फैक्टोरियल, ओके। अच्छा, ये 6 2 3 5 9 factorial, okay, plus 9 to the power 9 9 9 9 factorial, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को आपको करना है, इसका unit place निकालना है, ठीक है। चलिए देखते हैं। देखिए अब देखो, अब मैं इसको ऐसे लिख सकता था 8 टू the power 4, ठीक है, एंड यहाँ पर जो भी लिखता 8 टू the power 4, समझो यहाँ पर जो भी लिखेंगे यहाँ पर 8 टू the power 0 होगा। क्यों? क्योंकि 8 टू the power 4 लिखने के बाद जो भी वैल्यू आपका रहेगा ना, यानी 9 2 3 5 फैक्टोरियल लिखेंगे, तो इसमें भी देखो 8 टू the power 4 लिखने के बाद भी आपका देखो जैसे कि 8 4, ये जैसे कि बोल सकते हो 16, ये सब फैक्टर रहेगा जो कि बाकी रिमेनिंग नंबर को क्या करेगा, एलिमिनेट कर देगा सिंपली। तो ये कितना हो जाएगा 8 टू the power 0, means यहाँ पर जो भी वैल्यू होगा means 9235 factorial 35 factorial, it is divisible by 4, ठीक है, डिविजिबल बाय 4। 4 को मैं क्यों इंपॉर्टेंस दे रहा हूं, क्योंकि 8 का साइक्लिसिटी कितना होता है 4, तो साइक्लिसिटी 4, तो रिमाइंडर ऑब्वियसली कितना रहेगा 0। ये चीज समझ में आया। सिमिलरली 2 का भी साइक्लिसिटी कितना होता है 4, ठीक है, इंटू 2 टू the power 0 लिखेंगे। क्यों 2 टू the power 0 लिखेंगे? क्योंकि 9235 फैक्टोरियल में ऐसा बहुत सारा नंबर है which is divisible by 2, ठीक है। यहाँ पर लिख देते हैं साइक्लिसिटी, ब्रैकेट में लिखते हैं 2 which is divisible by 9235 factorial। समझ में आया? इतना चीज बस आपको ध्यान में रखना है। एंड ये 6 टू the power हम लोग कुछ भी करेंगे तो हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, इसके लिए तो कुछ चेंज नहीं होगा, यानी ये 6। अब देखो 9 का स्क्वायर, <clears throat> क्योंकि 9 का साइक्लिसिटी कितना 2, एंड देखो यहाँ पर भी 9 का जो भी पावर होगा, देखो 9 8, यहाँ पर भी तो इस तरह का नंबर मिलेगा ना आपको, 9 8 7 6 8, या फिर आप बोल सकते हो 2 4 8, ये सब नंबर कितना में कटे जाएगा, 9 में कट जाएगा, यानी पावर आपका कितना रहेगा 9 टू the power 0। इतना क्लियर। अब देखो ये चीज अब आसान हो गया। ये देखो अब ये आपके पास जस्ट 8 टू the power 4 है प्लस 2 टू the power 4 है, ये 6 है एंड 9 का स्क्वायर, बस इतना बचा हुआ है, ठीक है, क्योंकि ये जो पावर हमेशा कट जाएगा, ठीक है। तो ये देखो 8 का स्क्वायर 64, 4 का 64 इंटू 64, समझ में आया, यानी 4 4 16। इधर भी कितना आएगा, 4 का स्क्वायर 16, ठीक है, 2 2 4 का वैल्यू कितना होता है 16, यानी 6।
ये 6 एंड 9 का स्क्वायर कितना 1, यानी 6 6 12, 6 18, 1 19, 19 मीन्स आपका वैल्यू कितना आएगा 9, 19 मीन्स आपका वैल्यू कितना आएगा 9। तो इस क्वेश्चन का आपका unit place कितना होगा 9, ठीक है, unit place कितना होगा 9। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थोड़ा छोटा कर लेता हूं ताकि पूरा स्क्रीन मिल जाए। हाँ, अब इसको लिख सकते हो आराम से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 करते हैं। अब इस क्वेश्चन को करे तो करे कैसे, देखिए the last digit of the following expression is 1 factorial to the power 1, 2 factorial to the power 2। देखो ये बहुत आसान क्वेश्चन है, लेकिन थोड़ा दिमाग यूज करना है। देखिए ये 1 फैक्टोरियल, ये 1 फैक्टोरियल टू the power कितना दिया है 1 plus 2 factorial to the power 2, 3 factorial to the power 3, 4 factorial to the power 4 and 5 factorial to the power 5, 6 factorial to the power 4, sorry 6। अब ये नंबर चलता रहेगा, ठीक है, ध्यान से समझना। अब देखो इस क्वेश्चन को करते हैं। 1 फैक्टोरियल का वैल्यू कितना होता है 1, नो प्रॉब्लम। 2 फैक्टोरियल का वैल्यू कितना होता है 2, तो ये 2 का स्क्वायर हो गया, ये 1 टू the power 1 हो गया। 3 फैक्टोरियल का वैल्यू कितना होता है 6, ये 6 का क्यूब। ये 4 फैक्टोरियल मीन्स कितना होता है 164, सॉरी 24, 24 यानी 4 to the power 4, yes और नो। ये 5 फैक्टोरियल वैल्यू मीन्स 120, ठीक है, एंड 6 फैक्टोरियल मीन्स 720। देखो यहां से ये 6, ठीक है, यहां से चीज को समझने के लिए कोशिश करो, यहां से आपका वैल्यू 0 होता चलेगा, ठीक है, ये 0 होगा क्योंकि 0 to the power something is always 0, यहां से 0 होगा, ठीक है, बस कॉन्सेंट्रेट पार्ट इतना ही रह जाएगा, ठीक है। तो 1 टू the power 1, 2 का स्क्वायर कितना होता है 4, 6 क्यूब का वैल्यू कितना होता है 216 यानी 6, एंड 4 टू the power 4 है, ये 4 टू the power 4 है, यस और नो। तो 4 टू the power 4 यानी 4 का स्क्वायर 16, 6 इंटू 6 36 यानी 6, ठीक है। जो आपका आंसर देगा वही होगा आपका आंसर। 6 6 12 4 16 1 17, यानी आपका unit place कितना होगा 7। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा कितना 7। I hope समझ में आया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 24 खत्म, 25 करते हैं। The unit place of the following expression 1 factorial to the power 99, 2 factorial to the power 98, ठीक है, 3 फैक्टोरियल टू the power 97, इस तरह का दिया है। तो लिख लेते हैं पहले 1 to the power 99, ठीक है, plus 2 factorial, 2 factorial to the power कितना 98 plus 3 factorial to the power कितना 97 plus 4 factorial to the power 96 plus 5 factorial to the power कितना, एक एक कम हो रहा है ना, यानी यहाँ पर 95 and next 6 factorial to the power 94, इस तरह का चल रहा है, ठीक है। देखो यहाँ पर ये जो 5 का फैक्टोरियल का वैल्यू आपको पता है 120 है, यहीं से 0 हो जाएगा शुरू, ठीक है। ये कितना होता है 120, ये 720, यानी यहाँ से शुरू हो जाएगा कितना 0। जस्ट आपका यहाँ तक जितना वैल्यू होगा वही होगा आपका आंसर। तो देखो 1 टू the power 99 कोई दिक्कत नहीं है, 1। ये 2 फैक्टोरियल का वैल्यू कितना होता है, ये देखो अब 2 टू the power 98 हो गया। ये 3 फैक्टोरियल का वैल्यू, 3 फैक्टोरियल का वैल्यू 6, तो ये 6 टू the power 97। अरे फैक्टोरियल का मतलब कुछ नहीं है, 3 फैक्टोरियल मीन्स 3 इंटू 2 इंटू 1, कितना आया 6, ये 6 टू the power 97, समझ में आया। सिमिलरली 4 का कितना हो जाएगा 24 टू the power 96, ठीक है। अब देखो ये क्वेश्चन बहुत आसान हो गया। अब क्या करोगे आप, ये हो गया 1, अब 2 टू the power 4 के हिसाब से लिखें तो ये 4 में डिवाइड होगा क्या, 4 में कितना होगा, देखो 2 टू the 4 इसलिए लिखे कि 2 का साइक्लिसिटी कितना 4, क्लियर। देखो 4 4 1 4, 4 4 16, यानी रिमाइंडर कितना रहेगा 2। 6 का साइक्लिसिटी कभी चेंज नहीं होता है यानी 6, एंड 4 का साइक्लिसिटी कितना है 2, यानी 4 का स्क्वायर 2, एंड ये 2 में 2 में कट जाएगा यानी 4 टू the power कितना 0। अब देखो ये 1, ये देखो 6 इंटू 4 यानी 26, 2 टू the 4 कितना होता है 16 होता है यानी 16, 6 इंटू 4 कितना 26, ठीक है। इसका 6 एंड 4 का स्क्वायर कितना 16 यानी 6, इसका तो बाकी पार्ट ये तो 1 हो जाएगा, ठीक है। और देखो 6 6 12 4 16 1 17, 17 यानी आपका unit place कितना होगा 7। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा कितना 7। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 8। अच्छा क्वेश्चन नंबर सॉरी 8 बोल रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर 26। इसमें पूछा है कि क्या ऐसा वैल्यू डालें तो इधर कितना होगा 6 होगा। तो देखो यहाँ पर ऑप्शन के हिसाब से दिया है, देखो यहाँ पर 6 डालेंगे तो ये कितना हो जाएगा 6 लिख, ऑप्शन 8 टू the power 72 लिखते हैं तो 8 टू the power 72 means 8 का साइक्लिसिटी कितना 4, 4 यहाँ पर 8 टू the power 0, clear. तो 8 के लिए ऑप्शन नंबर 8 के लिए ये सेटिस्फाई कर रहा है क्योंकि आपका unit place कितना आ जाएगा 6 आ जाएगा। यहाँ पर 6 लिख सकते हैं क्योंकि 8 का स्क्वायर 64, 4 इंटू 4 16 मीन्स 6 होगा, तो 8 सेटिस्फाइड मीन्स ए भी होगा, ठीक है।
अच्छा बी यहाँ पर पुट करेंगे तो यहाँ पर k to the power मतलब 6 टू the power 72 लिखेंगे तो हमेशा 6 ही देगा, क्योंकि साइक्लिसिटी ऑफ 6 कितना होता है 1, यानी जो लिखोगे वही देगा, ठीक है। यानी 2 भी 8 भी होगा, 6 भी होगा। अब देखो 2 के लिए लिखते हैं, ये 2 के लिए लिखेंगे तो यहाँ पर चाहे जितना भी नंबर हो आपको कुछ लेना देना नहीं है, बस 2 टू the power 72 लिखना है। तो ये 2 to the power 4 into 2 to the power ये कितना 0, 2 टू the power कितना 0, तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा 6, ये 1 यानी इसका भी वैल्यू कितना आ रहा है 6, यानी 2 भी सही है। तो आंसर क्या होगा, आंसर होगा आपका सब कुछ सही है, यानी ऑप्शन होगा डी, क्योंकि 2, 6 एंड 8 आपका बोथ are satisfied, ठीक है। <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 27, ठीक है। 27 में दिया क्या है देखिए, 1 फैक्टोरियल, इस तरह का क्वेश्चन है, 1 factorial to the power 1 factorial, 2 factorial to the power 2 factorial, 3 factorial to the power 3 factorial plus similarly 4 factorial to the power 4 factorial, ये सिलसिला चलता रहेगा, 5 factorial to the power 5 factorial and ये चीज चलता रहेगा, ठीक है। कितना दूर तक, 100 फैक्टोरियल टू the power, यहाँ पर फैक्टोरियल मिस हो गया, हाँ लिख देते हैं 100 factorial to the power 100 factorial, clear. अब देखो ये चीज यहां तक, यहां से यहां तक का वैल्यू सब जीरो हो जाएगा। क्यों? क्योंकि 5 फैक्टोरियल का वैल्यू होता है कितना 120, 0 टू the power आप कुछ भी करोगे तो हमेशा कितना आएगा, सेम आएगा। 6 फैक्टोरियल में भी आपको 720 मिलेगा, तो यहां से आपको 0 मिल जाएगा, ठीक है। अब बाकी रिमेनिंग पार्ट है। अब देखो ये 1 फैक्टोरियल मीन्स 1, ये 2 factorial means 2 to the power 2, 3 factorial means 6 to the power 6, ठीक है। 4 फैक्टोरियल मीन्स 26, 26 means 4 to the power 24। इतना ही तो क्वेश्चन है, ये 24 टू the power 24 यानी 4 टू the power 24, ठीक है। अब इसको मैं लिख सकता हूं 1 प्लस 2 2 कितना होता है 4, 6 6 6 का कितना होता है 6, एंड 4 का टू the power कितना 4, क्लियर? क्योंकि 4 का साइक्लिसिटी सॉरी 2, 4 का साइक्लिसिटी 2, यहाँ पर 4 टू the power 0, reminder कुछ बच नहीं रहा है, यानी यहाँ पर कितना हो गया अभी 1 प्लस 4 प्लस 6 प्लस 4 का स्क्वायर कितना होता है 16, यानी 6, 6 6 12 4 16, 16 1 17, यानी unit place कितना होगा 7। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 8, ठीक है। अब देखो इस क्वेश्चन का आपका आंसर करना है क्या, तो कैसे करेंगे देखो यहाँ पर देखो 4 to the power 1 यानी कितना आएगा 4। नेक्स्ट कितना है 4 क्यूब कितना आएगा, उसका भी unit place 4 आएगा, ठीक है। सिमिलरली 4 टू the power 5 कितना आएगा unit place 4, ठीक है। ये सिलसिला चलता रहेगा। 4 टू the power 99 का भी वैल्यू कितना आएगा 4, क्लियर, ठीक है। अच्छा सिमिलरली और एक कितना दिया है 9, 9 का स्क्वायर और एक 9 to the power 4, 9 to the power 6, क्योंकि 4 एंड 9 का साइक्लिसिटी कितना होता है, 4 एंड 9 का, 4 एंड 9 का साइक्लिसिटी कितना होता है, साइक्लिसिटी 4 एंड 9 का 1 होता है, समझ में, सॉरी 2 होता है। तो ये 1 3 5 7 9 मीन्स हर दो दो नंबर छोड़ के इनका साइक्लिसिटी क्या होगा, सेम होगा, ठीक है। तो यहाँ पर 9 का स्क्वायर 1, 9 टू the 4 का भी unit place 1 आएगा, 1 आएगा, इसमें भी 1 आएगा, ठीक है। अब देखो इसमें जो मल्टीप्लीकेशन दिया है, यानी जो 4 4, ये 4 अप टू कितना बार 50 टाइम्स इनटू ये जो 9 9 9 9 का जितना भी आया है, ठीक है, 9 9 9 9 का जो unit place आया है कितना आया है 9 स्क्वायर का, ये 1 1 1, ये कितना बार 50 टाइम्स है, समझ में आया। तो 2 2 4 मल्टीप्लाई होगा तो कितना होगा 16 यानी 6, क्लियर। नेक्स्ट सिमिलरली ये वाला पार्ट और रहता तो कितना होता 6 होता, ठीक है। सिमिलरली 1 मीन्स इसको क्या लिख सकते हैं, ये जो 4 4 4 50 बार है इसको लिखा जा सकता है 4 टू the power 50, समझ में आया, 4 50 बार है। सिमिलरली 1 कितना बार है 50 बार है, तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा 4, ये 4 टू the power कितना हुआ, इसका साइक्लिसिटी कितना 2 लिखेंगे, 4 का साइक्लिसिटी कितना 2, क्लियर। अब ये 4 टू the power कितना 0, ये तो 1 होगा इसके लिए, ठीक है। तो 4 का स्क्वायर कितना 16 यानी 6, 6 इंटू 1 कितना होगा 6। तो इस क्वेश्चन का आपका ऑप्शन होगा option number B, option number B 6, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 29। सिमिलर कॉन्सेप्ट है, देखिए यहाँ पर खाली बस फर्क है, यहाँ पर इंटू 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 दिया है, यहाँ पर क्या दिया है 4 4 4 4 दिया है, समझ में आया। मीन्स यहाँ पर प्लस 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 ये सब दिया है। तो यहाँ पर 4 टू the power 1 कितना 4, 4 का स्क्वायर, 4 का क्यूब, unit place कितना आएगा 4, 4 to the power 5 unit place कितना आएगा 4। सिमिलरली 4 टू the power 99 का भी unit place कितना आएगा 4।
सिमिलरली 9 का unit place, ये 9 का unit place 9 square 1, 9 to the power 4 ये भी 1, 9 टू the power 6 ये भी 1, अप टू 9 टू the power 100 इसका भी कितना 1। इतना क्लियर। अब देखो, अब इसको मैं कैसे कर सकता हूं, ये 4 4 4 ये 50 टाइम्स, ठीक है। सिमिलरली प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1 ये भी कितना, ये भी आपका 50 बार, कितना बार, 50 टाइम्स, ठीक है। अच्छा, अब चीज को थोड़ा समझो। अब क्या करेंगे, ये जो 4 है 50 बार मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, एंड ये जो 1 है इसको 50 बार मल्टीप्लाई करेंगे, तो कितना हुआ, ये 200, ये कितना 50, यानी 250। आपको तो unit place मांगा है ना, तो आपका unit place कितना हो जाएगा, 0। कितना हो जाएगा, 0। आंसर क्या होगा, 0, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30। अब देखो इस क्वेश्चन को करे तो करे कैसे। देखो इसको मैं यहां से देखो, ये क्वेश्चन एक्चुअली है इस तरह का, 2 to the power 3 to the power 4, ठीक है, 3 to the power 4 to the power 5, 4 into 4 to the power 5 to the power 6, 5 to the power 6 to the power 7 into 6 to the power 7 to the power 8 into 7 to the power 8 to the power कितना 9। इतना क्लियर। अच्छा, यहाँ पर आप करोगे तो करोगे कैसे, देखो यहाँ से देखिए, यहाँ से तो वैल्यू आपका कितना आएगा 5, यहाँ से तो वैल्यू आपका आएगा कितना 6, यहाँ पर 5 है, इधर कितना है 6। अब देखो पूरा करना भी जरूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर आप करोगे तो कितना आएगा, देखिए ये चीज करो या ना करो कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, क्यों, यहाँ पर 5 6 5 कितना हो गया 30। चाहे इधर कुछ भी मल्टीप्लाई करो, इस साइड में कुछ भी वैल्यू आए, इस साइड में कुछ भी वैल्यू आए और इस साइड में कुछ भी वैल्यू आए, तो 6 इंटू 5 कितना होगा 30, ठीक है। तो आपका हमेशा इस क्वेश्चन का आंसर कितना होगा 0। तो आंसर कितना होगा इस क्वेश्चन का 0, ठीक है। बड़ा क्वेश्चन देख के बिल्कुल घबराना नहीं है, क्वेश्चन हो सकता है कि बहुत इजी हो सकता है। चलिए अब ये क्वेश्चन करते हैं।
ठीक है, देखो इसको मैं लिख सकता हूँ 3 into 4 to the power 55 divide by 3 to the power 11। इसको लिखा जा सकता है, ये बीच में प्लस साइन है, ठीक है, ये 2 टू the power Q हो जाएगा, टू the power ये कितना हो गया 48। ये समझ में आया? ये कितना हो जाएगा 2 to the power 4 to the power कितना 18। अब देखो थोड़ा सिंप्लीफाई कर दो, ये 3 to the power 55 into 4 to the power 55 divided by कितना है 3 टू the power 11 plus ये 2 टू the power 48 into 3 144 divide by 2 to the power कितना है 72। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आपका unit place मांगा है कितना होगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए ये आपको अभी इस चीज को लिख सकते हो 3 टू the power 44, ये इसके साथ कैंसिल होगा तो 3 टू the power 44 into ये 4 टू the power 55 plus, देखो इसको जब आप करोगे तो ये कितना हो जाएगा 2 टू the power 72। ठीक है, अब ये क्वेश्चन देखो आपके लिए आसान हो गया। अब देखो ये 3 टू the power 4 यहाँ पर ये 4 में कटेगा, यानी रिमाइंडर 3 टू the power reminder के पार्ट में कितना लिखेंगे 0। ठीक है, इंटू 4 टू the power 55 है तो 4 का साइक्लिसिटी कितना 2, तो आपको लिखना पड़ेगा 2 में काटेंगे तो रिमाइंडर कितना रहेगा 1, प्लस ये 2 टू the power 4, ठीक है, क्योंकि 2 का साइक्लिसिटी कितना 4 इंटू 2 टू the power कितना 0। ठीक है, अब यहाँ पर जो भी आपका आंसर होगा वही होगा आपका फाइनल आंसर। ठीक है, यहाँ पर देखो ये चीज के जगह में मैं कितना लिखूंगा 1, क्यों? क्योंकि साइक्लिसिटी तो 3 का टू the power 4 means 3 का स्क्वायर 9, 9 इंटू 9 81। ठीक है, यहाँ पर 6 इंटू 4 यानी यहाँ पर आपका वैल्यू 1 आ चुका है, 4 का स्क्वायर 16, 6, 6 इंटू 4 कितना होता है 24, यानी इधर मिलेगा आपको 4। ठीक है, और यहाँ पर आपको कितना मिलेगा 3 to the power 4, 3 to the power 4 का स्क्वायर 4 टू the power 1, 6 into 4 24। ठीक है, अच्छा यहाँ पर इंटू है तो 6 इंटू 4 24 यानी 4, ये बीच में इंटू दिया गया है, बीच में क्या है इंटू है, यहाँ पर ये हो गया आपका 1 और ये आपका हो गया कितना 6।
6 इंटू 4, ठीक है, प्लस यहाँ पर 2 टू the power 4 है यानी 2 का स्क्वायर 4, 4 टू the power 2 यानी 16 यानी 6, क्लियर। तो यहाँ पर 6, तो टोटल कितना आया 6 4 26 यानी 4, 4 प्लस 6 कितना 10, 10 यानी रिमाइंडर कितना, मतलब unit place कितना आएगा 0। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा कितना 0, ठीक है। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को लाइक क्या करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट क्या करो, ठीक है। बहुत डिफिकल्ट से क्वेश्चन को कलेक्शन किया जाता है। आप लोग का ढेर सारा लाइक, कमेंट्स एंड शेयर चाहिए और कुछ नहीं, कुछ नहीं जाता है आपका। मेहनत तो मैं आपके लिए कर ही रहा हूँ। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के साथ। Thank you.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.